नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का Sameer Pathshala में। आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं अमेरिकन पोएट Robert Frost के द्वारा लिखी गई एक पोएम को, जिसका नाम है The Road Not Taken. ये पोएम बहुत ही शानदार है, इसके सारे के सारे की फैक्ट्स को हम समझेंगे और इसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को भी इस वीडियो में ही हम लोग समझेंगे। और Robert Frost के बारे में कुछ ऐसे पॉइंट्स मैं आप लोगों को बताऊंगा जो आपके एग्जाम के टाइम पर आप लोगों को मदद करेंगे। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं Robert Frost के बारे में थोड़ा सा। देखिए, Robert Frost का कंप्लीट नेम आप लोगों से कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो Robert Lee Frost इनका कंप्लीट नेम है और इनका जन्म हुआ था मार्च 26, 1874 को सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया में इनका जन्म हुआ था और ये एक अमेरिकन पोएट है, मैं आप लोगों से पहले ही बता चुका हूँ, राइट। इसके अलावा इन्हें पोइट्री में 4 टाइम्स पुलित्जर प्राइज भी मिला था। ये चीज़ आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि Robert Frost को अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि Robert Frost को इंग्लिश के अंदर पोइट्री के अंदर कितनी बार पुलित्जर प्राइज मिला था, तो आप लोगों का आंसर होगा 4 टाइम्स। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और इनका ऑक्यूपेशन है कि ये ट्वेंटियथ सेंचुरी से बिलोंग करते थे और एक अमेरिकन पोएट एंड प्लेराइट थे। ठीक है, कभी-कभी एग्जाम में आप लोगों से सेंचुरी भी पूछ ली जाती है कि किस सेंचुरी से ये, ये बिलोंग करते थे। इसके अलावा Road Not Taken जो ये पोएम है इनकी, Robert Frost की, ये Robert Frost के third poetry collection mountain interval के अंदर इंक्लूड की गई थी। ये पोएट्री कलेक्शन इनका 1916 में आया था। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि किस, अ, पोएट्री कलेक्शन के अंदर इस पोएम को इंक्लूड किया गया था। तो माउंटेन इंटरवल नाम का एक कलेक्शन है, 1916 में आया था, उसके अंदर इंक्लूड किया गया था। Robert Frost को एक बार पोएट लॉरेट ऑफ वर्मोंट भी, अ, बनाया गया था 1961 में। इसके अलावा इनकी डेथ जो हुई थी वो 1963 में हुई थी और यूएसए में ही इनकी डेथ हो गई थी जब ये 88 साल के थे, 88 इयर्स के उस समय पर ये थे। तो ये थी कुछ Robert Frost के बारे में इंफॉर्मेशन, इसको आप ध्यान से देख लेना क्योंकि एग्जाम में यहाँ से पॉइंट्स पूछे जा सकते हैं। अब ये जो पोएम है आप लोगों की The Road Not Taken, इसके बारे में हम पढ़ेंगे, Robert Frost ने जो लिखी है, और इसके सारे के सारे की फैक्ट्स को हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहला की फैक्ट है कि जो The Road Not Taken है इसको अमेरिकन पोएट Robert Frost ने लिखा था और ये पहली बार 1915 में लिखी गई थी। ठीक है, 1915 में लिखी गई थी और एक द एटलांटिक मंथली नाम की मैगजीन के अंदर इसको इंक्लूड किया गया था। ये मैगजीन एक अमेरिकन मैगजीन है जिसके अंदर इसे इंक्लूड किया गया था। इसके बाद हम देखते हैं कि The Road Not Taken को Robert Frost के एक poetry collection the mountain interval के में भी इंक्लूड किया गया था जो 1916 में आया था। इसके अलावा कुछ इंफॉर्मेशन और है, जैसे कि Road Not Taken के अंदर हम लोगों को 20 लाइंस देखने के लिए मिलेंगी। 20 लाइंस को Robert Frost ने चार स्टेंजास में और डिवाइड किया है और ये चार स्टेंजा जो है पांच पांच लाइन के हैं और पांच लाइन के स्टेंजा को हम क्वेंटेंस बोलते हैं। ठीक है, तो आप लोग ये नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके अलावा इसकी राइमिंग स्कीम की बात करते हैं तो इसकी rhyming scheme A B A A B है। और Robert Frost ने इस पोएम को अपने फ्रेंड एडवर्ड थॉमस के लिए लिखा था। ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। पूछा जा सकता है The Road Not Taken जो है Robert Frost ने अपने कौन से फ्रेंड के लिए लिखी थी, क्योंकि जब 1912 से लेकर 1912 से लेकर 1915 के बीच में Robert Frost, कहीं पर 14 लिखा होता है, कहीं पर 15 लिखा होता है, इस दौरान पर ये कहाँ पर थे, इंग्लैंड के अंदर थे। तो वहां पर बहुत सारे फ्रेंड्स इनके बने थे, तो उनमें से एक फ्रेंड था इनका एडवर्ड थॉमस, जिनके लिए Road Not Taken जो है लिखी गई है। तो वर्ल्ड वार के चलते जब 1914 में वर्ल्ड वार स्टार्ट हुआ था तो उसके चलते इन्हें वापस अमेरिका लौटना पड़ा था। ये थे कुछ फैक्ट आप लोगों के सामने। अब मैं आप लोगों को इस पोएम की लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन समझा देता हूँ। मान लीजिए हमारा राइटर जो है Robert Frost, वो एक रोड से ट्रैवल कर रहा है, वो एक रोड से ट्रैवल कर रहा है और जैसे जैसे वो आगे बढ़ता चला गया उसको एक रोड जो है दो भागों में बटी हुई मिली। पहला रास्ता इधर जाता है और दूसरा रास्ता इधर जाता है। तो यहाँ पर राइटर आकर खड़ा हो जाता है, वो देखता है कि मुझे कौन से रास्ते पर ट्रैवल करना चाहिए। तो वो पहला रास्ता चूज करता नहीं है, दूसरा रास्ता चूज करता है और वो सोचता है कि पहले रास्ते को मैं किसी और दिन जो है ट्रैवल कर लूंगा। तो वो बहुत देर तक यहाँ पर खड़ा रहता है और जहां तक उसकी निगाह जाती है उस रास्ते को वो देखता है। तो आइए इसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को समझते हैं और इसकी डिटेल में समरी में आपको लास्ट में बताऊंगा कि राइटर यहाँ पर खड़ा होकर जो देखता है या क्या उसका मोटिव यहाँ पर खड़े होने का था। ठीक है, पहले इसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को समझ लेते हैं। The roads diverge in a yellow wood. यहाँ पर राइटर खड़ा होकर कहते हैं कि वो जिस रास्ते से जा रहे थे वो रोड जो है वो दो रोड्स में आ, आके सेपरेट हो गई, मतलब वो दो रोड्स में आकर आगे बट गई और वो रोड जो है येलो वुड में थी। येलो वुड का मतलब है उस समय पर जो रास्ता टाइम था वो ऑटम का सीजन चल रहा था, तो वहां की जितनी भी पत्तियां थी, देखिए यहाँ पर देखिए नीचे जो पत्तियां पड़ी हुई हैं ये पीली हैं, मतलब ऑटम के सीजन में जब पत्तियां होती हैं वो पीली पड़कर जमीन पर गिर जाती हैं। तो ये ऑटम का सीजन था जब Robert Frost इस रोड को ट्रैवल करना चाह रहे थे। And sorry I could not travel both, वो कहते हैं कि मुझे बहुत पछतावा है, I am sorry, वो कहते हैं कि मुझे बहुत पछतावा है कि मैं एक साथ दोनों रोड्स को ट्रैवल नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकते वो आगे बताते हैं। एंड बी वन ट्रैवलर, वो कहते हैं कि मैं एक सिंगल ट्रैवलर हूँ, तो एक इंसान एक समय पर एक ही रोड पर जो है वो ट्रैवल कर सकता है। इसीलिए उन्हें इस बात का दुख है कि वो एक साथ दो रोड्स पर ट्रैवल नहीं कर सकते। डेफिनेटली एक इंसान एक ही रोड पर ट्रैवल कर सकता है। अब वो यहाँ पर आकर खड़े हो गए हैं इस जगह पर, तो वो कहते हैं लॉन्ग आई स्टूड, मैं इस जगह पर बहुत देर तक खड़ा रहा। And look down one as far as I could, तो वो कहते हैं कि यहाँ पर खड़ा होकर कि मैंने इन दोनों में से एक रास्ते को देखा, एक रास्ते को देखा और उस रास्ते को मैंने इतनी दूर तक देखा जहां तक मेरी निगाह जा सकती थी या जहां तक मैं उस रास्ते को देख सकता था। To where it bend in the undergrowth, वो कहते हैं कि जैसे मैंने मान लीजिए इस रास्ते पर अपनी निगाह दौड़ाई, इस रास्ते को मैंने देखा तो ये आगे जाके रास्ता क्या हो गया, बैंड हो गया, मुड़ गया, ये रास्ता आगे जाकर मुड़ गया। एंड अंडर ग्रोथ का यहाँ पर मतलब है कि इस रास्ते पर जो थी वो घास फूस झाड़ियां ये सब थी, जिसकी वजह से मैं रास्ते को ज्यादा दूर तक जो है नहीं देख पाया। तो Robert Frost जो है इस रास्ते को देख रहे हैं, लेकिन वो आगे जाकर रास्ता मुड़ जाता है और यहाँ पर घास फूस भी बहुत सारी खड़ी हुई है, जिसके जिसके चलते Robert Frost बहुत लंबी दूरी तक नहीं देख पाते। अगला स्टैंजा हम पढ़ते हैं। देन यहां पर पहले मैं बना देता हूं राइटर आपका। Then took the other as just as fair and having perhaps the better claim. अब Robert Frost, देखिए इन दो लाइनों में Robert Frost कहते हैं कि मैंने एक रास्ते को, इस वाले रास्ते को जो है जहां तक मैं देख सकता था देखा मैंने, लेकिन झाड़ियों की वजह से या उस पे मोड़ की वजह से मैं ज्यादा आगे तक नहीं देख पाया। तो वो कहते हैं आई टुक द अदर, मैंने जो है दूसरा रास्ता ले लिया। उन्होंने क्या किया, इस रास्ते को ले लिया दूसरे वाले को। As just as fair and having perhaps the better claim, और मुझे लगा कि शायद जो रास्ता मैंने चूज किया है, यहाँ पर परहैप्स लगा है ना, वो कह रहे हैं कि जो रास्ता मैंने चूज किया है, जो जिस रास्ते को मैंने क्लेम किया है, जो रास्ता मैंने चलने के लिए डिसाइड किया है, वो बेटर वन है, वो फेयर वन है, वो बहुत ही बढ़िया है। बिकॉज उसका रीजन भी वो देते हैं, it was grassy and wanted wear. वो कहते हैं कि ये रास्ता जो मैंने चूज किया है इस पर थोड़ी थोड़ी घास जो थी वो थी, ऐसा लग रहा था इस पर लोग जो हैं वो कम चले हुए हैं, तो इस पर थोड़ी थोड़ी मुझे घास दिखाई दी, इसी वजह से मैंने इस रास्ते को चुना। Though as for that the passing there, जैसे जैसे मैं इस रास्ते पर आगे बढ़ने लगा, अब राइटर ने कौन सा रास्ता ले लिया है, ये वाला रास्ता चुन लिया है। अब जैसे जैसे इस रास्ते पर राइटर आगे बढ़ने लगा, Had worn them really about the same. वो सोचता है, उसके मन में विचार चल रहे हैं, वो सोच रहा है कि अगर मैं इस रास्ते पर, जो पहला वाला रास्ता था उस रास्ते पर जाता तो वो भी कुछ ज़्यादा अलग नहीं था, वो भी सेम सा ही रास्ता था, कोई ज़्यादा डिफरेंस मुझे उसमें देखने के लिए नहीं मिल रहा था। उस पर भी जो है थोड़ी थोड़ी घास तो खड़ी हुई थी, या देखने में वो भी इसी तरह का रास्ता लग रहा था जिस तरह का मैंने चूज कर लिया है। ये था आपका दूसरा स्टेंजा। बढ़ते हैं तीसरे स्टेंजा की तरफ। And both that morning equally lay in leaves no step had trodden black. अब Robert Frost जब यहाँ पर खड़े थे तो उन्होंने रास्ता चूज कर लिया, कौन सा? ये वाला रास्ता चूज कर लिया। अब वो कहते हैं and both that morning equally lay, वो कहते हैं कि इन दोनों रास्तों पर जब जो पत्तियां हैं, जो पत्तियां हैं पेड़ों से गिरी हुई पत्तियां हैं, वो ऐसा लग रहा था कि बिल्कुल सेम ही गिरी हुई हैं। इन लीव्स, और दोनों रास्ते जो थे वो इन लीव्स मतलब पेड़ों से, पेड़ों की पत्तियों से जो थे वो ढके हुए थे। ऐसा लग रहा था no step had trodden black, कि इन पत्तियों के ऊपर जो पत्तियों के पत्तियां थी जो रास्ते में पड़ी हुई थी, इनके ऊपर ज्यादा स्टेप्स यानी कि लोगों ने अपने पांवों के नीचे इन्हें ज्यादा नहीं कुचला है या फिर इन पे कम लोगों ने ट्रेवल किया है, जिसकी वजह से ये पत्तियां जो हैं ब्लैक नहीं पड़ी हैं, ये येलो ही पड़ी हुई हैं। Oh I kept the first for another day. उन्होंने अब इस रास्ते पर ट्रेवल करते करते जो ये रास्ता इन्होंने चूज कर लिया है, लेफ्ट वाला रास्ता जो इन्होंने चूज किया है, अब इस पे चलते चलते वो सोचते हैं I kept the first for another day, कि जो पहला वाला रास्ता है ये जिसको मैं ट्रेवल नहीं कर रहा हूं, इसको मैं किसी और दिन ट्रेवल कर लूंगा। Yet knowing how way leads on the way, वो कहते हैं कि मैं ये बात अच्छी तरह से जानता हूं, how way leads on to way, कि ये रास्ता जो मैंने चूज किया है डेफिनेटली इस पे आगे जाके भी कोई ना कोई डाइवर्स, डाइवर्जन मुझे मिलेगा, कोई ना कोई मेरे को मोड़ मिलेंगे, हो सकता है ये भी आगे जाकर दो रास्ते में फट जाए या बट जाए, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि ये रास्ता मुझे किसी दूसरे रास्ते पर ले जाकर जोड़ दे। और उसके बाद आई डाउटेड, मुझे ऐसा संदेह है, मुझे ऐसा डाउट है, if I should ever come back, कि मैं हो सकता है इस दूसरे रास्ते पर जो मैं सोच रहा हूं कि मैं इसे कल या किसी और दिन जो है ट्रैवल कर लूंगा, तो हो सकता है मैं इस रास्ते पर कभी वापस ना आ पाऊं। ये है आप लोगों के सामने फोर्थ स्टैंजा। Robert Frost यहाँ पर कहते हैं I shall be telling this with a sigh. वो कहते हैं कि जब बहुत समय बीत जाएगा, जब बहुत समय बीत जाएगा, जो मैं, मेरी ये स्टोरी है कि मैं एक बार जंगल में आकर इस रास्ते पर खड़ा हो गया था, तो वो इस स्टोरी को कभी ना कभी somewhere ages and ages hence, तो कुछ सालों बाद, कुछ समय बाद जब वो अपना करियर बना चुके होंगे या अपनी सक्सेस स्टोरी किसी को बता रहे होंगे, तो वो बड़े ही एक साय के साथ, मतलब एक खुशी के साथ वो एक तरह से बताएंगे। ऐसा जरूरी नहीं है कोई आहा भरता है तो वो दुख में ही भरे, हो सकता है वो खुशी में आहा भर रहा हो, तो वो किसी ना किसी को अपनी ये स्टोरी बता रहे होंगे एक समय के बाद, एक टाइम के बाद, मतलब कुछ सालों के बाद अपनी इस स्टोरी को, जो टू, टू रोड्स डाइवर्ट हो रहे हैं यहाँ पर, उनकी जो है स्टोरी किसी को बता रहे होंगे। Two roads diverge in a wood, वो बताएंगे कि दो रोड्स मैंने देखे थे जंगल में जो आगे जाके वो फट गए थे। And I took the one less travelled by, और वो बताएंगे लोगों को कि मैंने उस रास्ते को चुना जो रास्ता लेस ट्रेवल्ड था, जिस पर लोगों ने जो है कम चला हुआ था। मतलब ये अपनी लाइफ में एडवेंचर्स को फॉलो करना चाहते हैं और ऐसा रास्ता जिसे लोग डिफिकल्ट की वजह से चूज नहीं कर पाते वो रास्ता ये चुन लेते हैं। ठीक है, तो ये लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रख लीजिएगा कि I took the took the one less travelled by, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। And that has made all the differences, और इस रास्ते को चुनने के बाद, the way Robert Frost choosed, है ना, इस रास्ते को चुनने के बाद इन्हें अपने करियर में सक्सेस मिली और जिसकी वजह से इनकी पूरी की पूरी जिंदगी बदल गई। तो ये थी the road not taken poem. अब मैं आप लोगों को इस पोएम के बारे में थोड़ा सा बता देता हूं कि Robert Frost यहाँ पर क्या कहना चाहते हैं। मान लीजिए आप नाइन्थ स्टैंडर्ड में स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, और जब आप टेंथ स्टैंडर्ड में आएंगे, नाइन्थ स्टैंडर्ड को पास करके जब आप टेंथ में आएंगे तो आप लोगों को सब्जेक्ट स्ट्रीम चूज करने के लिए ऑप्शन दिया जाएगा। मान लीजिए अभी आप साइंस साइड पढ़ते हुए आ रहे थे, साइंस स्ट्रीम को पढ़ते हुए आ रहे थे, और उसके बाद आपको आगे चल के चूज करने के लिए मिलेगा कि आपको साइंस लेना है या फिर बायोलॉजी लेना है। तो मान लीजिए आप नाइन्थ के स्टूडेंट हैं और आप अभी तक तो सिर्फ स्टडी करते हुए आ रहे थे, लेकिन आगे चल के जैसे ही आप नाइन्थ से टेंथ में आओगे तो आप लोगों को यहाँ पर ऑप्शन मिलेंगे कि आप लोगों को क्या लेना है। क्या लेने का मतलब है कि आप लोग साइंस में जाना चाहेंगे या बायोलॉजी में जाना चाहेंगे, तो ये दोनों में से आप लोगों को एक ही चूज करना है। ठीक है, मान लीजिए एक रास्ते पर जाकर आप डॉक्टर बन जाएंगे और एक रास्ते पर जाकर आप क्या बन जाएंगे, पोएट बन जाएंगे। तो आप सोचेंगे कि जैसे जैसे मैं एक रास्ते पर आगे चलूंगा, हो सकता है इस पर डिफिकल्टी आए तो मैं दूसरा रास्ता चूज कर लूंगा, है ना, ये आप सोचते हैं। लेकिन जैसे आप रास्ते में इसमें आगे निकल जाते हो तो यहाँ पर जाकर देखिए आगे भी डाइवर्जन मिल रहा है आपको, ये भी डाइवर्ट हो रहा है रोड। तो वहां पर कहा गया है कि जैसे मान लीजिए आपने डिसाइड कर लिया अपनी लाइफ में कि राइटर बनना है आपको, तो राइटर इंग्लिश में बनना है, आप ग्रामर लिखेंगे या लिटरेचर लिखेंगे। तो आपने कहा कि भैया मैं तो लिटरेचर लिखूंगा, आप लिटरेचर वाले सेक्शन में आगे आ गए। तो लिटरेचर में जैसे आगे गए तो यहाँ पर भी देखिए दो रास्ते मिल गए आपको। तो उसमें कहा गया है कि आप नोवलिस्ट बनेंगे, पोएट बनेंगे, सोनेटियर बनेंगे या प्लेराइट बनेंगे। बहुत सारे ऑप्शंस आप लोगों के सामने खुल जाते हैं। तो बाद में राइटर को लगता है कि वो वापस इस दूसरे रास्ते पे कभी नहीं जा पाएगा और इस रास्ते पर जाकर उसे इतनी सक्सेस मिल जाती है कि वो अपनी सक्सेस स्टोरी को लोगों को बताता है। तो ये थी सारी की सारी स्टोरी इस सारी की सारी पोएम के पीछे। आई होप ये पोएम आप लोगों को समझ में आई होगी। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।